हेलो एवरीवन, सो आज हम आ चुके हैं pragatimaidan world bookfair. जी हाँ, विश्व पुस्तक मेला, जो कि आज से ही स्टार्ट हुआ है, यानी कि tenth of February twenty twenty four and ये चलने वाला है एटीन्थ ऑफ फेब्रुअरी तक। यहाँ पे आने के लिए आपको नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन पड़ने वाला है सुप्रीम कोर्ट। यहाँ के टाइमिंग्स हैं ग्यारह से आठ बजे तक एंड ये हम जा रहे हैं अपने <laughs> रास्ते की तरफ। सो, मैं आपको बता दूँ, यहाँ से जो हॉल्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा दूर हैं bookfair के लिए, तो इन्होंने शटल सर्विसेज स्टार्ट करी हुई हैं, तो ये हमें वहीं पहुँचाएंगी जहाँ पर bookfair लगा हुआ है। So here we go.
Finally we are at book fair coming. ये है सामने Hall No. five जहाँ पे bookfair लगा हुआ है एंड सी the view.
काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ पे आए हुए हैं एंड ऑब्वियसली ये बहुत ही बड़ा इवेंट होता है। So we are really excited to see कि क्या क्या हमें देखने को मिलेगा, क्या क्या हमें मिलने वाला है अंदर। Let's go. सो हम यहाँ पे एंटर कर चुके हैं एंड एंटर करते ही आपको कुछ ऐसा व्यू नज़र आएगा, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल एंड अपीलिंग है। एंटर uh, करते ही आपको बहुत ही फील गुड वाइब्स यहाँ पे आने वाली हैं फॉर श्योर। आप यहाँ पे देख सकते हो कितने प्यारे तरीके से I love reading यहाँ पे लिखा गया है। ऑब्वियसली बहुत अट्रैक्टिव एंड अपीलिंग लगती हैं ये सारी चीज़ें। एंड भीड़ आप यहाँ पे देखिए, भीड़ देख के ही पता लगता है कि कितना ज़्यादा क्रेज़ है लोगों में bookfair के लिए। बहुत ही बड़ा इवेंट होता है एंड मैं आपको दिखाती हूँ कितने अच्छे तरीके से हर चीज़ की प्लेसमेंट है। And this is the entry to hall number five. Enter करते ही कुछ ऐसा सा व्यू दिखेगा। एंड मेंशन कर दूँ, Hall No. वन से फाइव तक लेके ये bookfair लगा हुआ है। सामने आप देख रहे हैं गेट्स हैं जो यहाँ से एंट्रेंस होती है। यहाँ पर हमने फर्स्ट एरिया जहाँ पे एंटर करा है, इसका नाम अटलांटिक है। आप देख सकते हो चेयर्स एंड टेबल्स हैं ताकि कोई भी आपको बुक पसंद आई है आप बैठ के उसे पढ़ सकें, रीड कर सकें, एनालाइज कर सकें। नेक्स्ट आप देखिए कॉरिडोर्स कुछ इस तरीके से दिखते हैं, अलग अलग कैटेगरी से पोस्टर्स हैं, हर वे में हर तरीके से अपीलिंग लुक दी गई है। ये आ चुके हैं हम फिक्शन वाले सेक्शन में, जहाँ पर बच्चों से लेके यंगस्टर से लेके अडल्ट्स तक कोई भी बुक आपको मिल सकती है। बीइंग अ बुक लवर ये आपके लिए बेस्ट प्लेस होने वाला है।
और इसके साथ ही यहाँ पे मैं दिखाऊँ किड्स के लिए स्पेशली इतने अच्छे विद कार्टून डिज़ाइंस बुक्स बनाई गई हैं, स्टोरी बुक्स हैं, बी it for drawings और फॉर स्टिकर्स। हर चीज़ हर चीज़ बहुत बहुत अपीलिंग है। ऑब्वियसली किड्स आते हैं, वो बहुत जल्दी बोर हो सकते हैं, उनका मन नहीं लगता एक जगह, तो आप देखिए उनके लिए कितनी अच्छी चीज़ें यहाँ पे रखी गई हैं। बीट अकबर बीरबल वाली स्टोरीज़ जो बचपन से हम भी पढ़ते आए थे, या ये एक्टिविटी बुक्स हैं, कलरिंग बुक्स हैं, ऐसी कलरफुल चीज़ें सारी जो कि बड़ों से बड़ों तक को भी आप देखिए कि वो अपील कर देती हैं, इतनी अट्रैक्टिव लगती हैं। तो ऑब्वियसली किड्स के लिए बहुत ही प्यारा सेक्शन यहाँ पे बनाया हुआ है। सो गाइस, अभी हम जस्ट बाहर ही आए हैं एंड ये देखिए हमें यहाँ पे कितनी प्यारी चीज़ दिखी। इन लोगों ने ये कार्टून कॉस्ट्यूम्स पहने हुए हैं एंड इसे देख के बच्चे इतने ज़्यादा एक्साइटेड हो गए हैं, इनफैक्ट हम भी हो गए हैं। अभी तो ये लोग फ़ोटोज़ ले रहे हैं एंड हम भी इनके साथ श्योरली फ़ोटो लेने ही वाले हैं। सो, अब हम आगे चलते ही जा रहे हैं एंड नेक्स्ट सेक्शन में भी ये देखिए आपको दिखेंगे किड्स के लिए किड्स के लिए बहुत ज़्यादा वैरायटी है। It's like कि हमें अपना बचपन याद आ गया है, इतना ज़्यादा एक नॉस्टैल्जिया वाली फीलिंग आ जाती है बचपन में जितनी चीज़ें पढ़ी होती हैं। ये देखिए सुधा मूर्ति की जो स्टोरीज़ होती हैं जो हमें बचपन में पढ़ाते थे, आज भी बच्चों को पढ़ा रहे हैं। बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा वैरायटी है, फिक्शन, नॉन फिक्शन, ड्राइंग, बहुत बहुत सारी वैरायटी यहाँ पे अवेलेबल है। नेक्स्ट हम आगे बढ़े तो हमें देखिए ये देखा पर्सनल एफिशिएंसी कोर्स, ये एक पर्टिकुलर वर्कशॉप है जो यहाँ पे शायद ऑर्गेनाइज होने वाली है एंड इसी से रिलेटेड यहाँ पे सारी बुक्स भी अवेलेबल हैं। बेसिकली जो चीज़ें आपको पर्सनली और ज़्यादा एफिशिएंट बना सकती हैं, you know kind of self help books की, इन्हें पढ़ने से क्या आपकी लाइफ में और ज़्यादा बेटरमेंट्स अचीव हो सकती हैं। सो, उसके उस थीम के ऊपर ये पूरा सेक्शन यहाँ पे बेस्ड है जो आप अभी आपने सामने देख पा रहे हो।
अभी हम हॉल से बाहर आ चुके हैं एंड हमने देखा कि आज रजत शर्मा एंड अदा शर्मा यहाँ पे आने वाले हैं।
सो हर डे का शेड्यूल यहाँ पे मेंशन्ड है।
तो हम तो अब यार जा रहे हैं फूड कोर्ट की तरफ, बहुत ज़्यादा भूख लग रही है, लिटरली बंदा बहुत थक जाता है अंदर चल चल के, बहुत एनर्जी है लोगों में। ये देखिए फूड कोर्ट है यहाँ पे सामने, जा रहे हैं हम एंड देखा है यहाँ पे मेन्यू देखा है हमने, बैठ चुके हैं हम नीचे, बिल्कुल हालत नहीं है पैरों की चलने की। खाना आ रहा है, मंगा लिया है काफ़ी कुछ हमने, कचौड़ियाँ एंड नूडल्स एंड ऑल जो भी यहाँ पे अवेलेबल है। अब बस वेट चल रहा है एंड पेट पूजा के बाद ही हम उठने वाले हैं।
सो गाइस, सामने मैं आपको दिखा दूँ nakshatra, जहाँ लिखा हुआ है डिस्कवर होलिस्टिक वेलनेस। ये भी एक फेयर लगा हुआ है टेन टू एटीन फरवरी। अभी हम यहाँ पे भी जाने वाले हैं क्योंकि यहाँ पे चीज़ें बहुत सारी मिलने वाली हैं हेल्थ एंड वेलनेस से रिलेटेड। nakshatra में एंटर करते ही आपको बहुत सारे हेल्थ कॉन्शियस प्रोडक्ट्स दिखने वाले हैं, जैसे कि अभी हम यहाँ सामने हैं हर्बल नीम वुड के।
एंड यहाँ पे हर एक चीज़, बीट किचन यूटेंसिल्स या कोई भी डेली यूज़ की चीज़ें, सब नीम वुड से बनाई गई हैं and completely safe to use है। इससे पहले हम और स्टॉल्स explore कर चुके हैं, जैसे कि फूड स्टॉल्स थे जहाँ रागी चिप्स, बीट रूट चिप्स ये सब अवेलेबल था, या फिर स्टोन ओरिएंटेड ज्वेलरी थी जो किसी भी वे में आपको हार्म नहीं करती। ये जितने भी आप प्रोडक्ट्स देख रहे हो ये सब नेचुरल प्रोडक्ट्स से बना हुआ है एंड बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है हेल्थ के लिए। Uh, मैं आपको यहाँ दिखा देती हूँ कि हमने ये हर्बल टी ली है nakshatra से, स्टॉल लगा हुआ था हर्बल प्रसादम का। सो ये एक इम्यूनिटी बूस्टर है जो हमने टी ली है, प्लस ये वुडन कॉम्स हमने लिए हैं उसी हर्बल नीम वाले स्टॉल से। ऑब्वियसली हमें काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे तो हमने ये दो कॉम भी वहाँ से ली हैं। सो, इसके साथ ही मैंने स्टोन ज्वेलरी की बात करी थी, तो ये एक प्यारा सा ब्रेसलेट भी हमने वहाँ के एक स्टॉल से ख़रीदा है। इसी के साथ आज का डे एंड हो चुका है, हम बाहर आ चुके हैं हॉल से एंड सामने ये है एक सुंदर सी बस। ऑब्वियसली वर्ल्ड bookfair, सारी इन्फॉर्मेशन इस पे लिखा हुआ है, बहुत ही प्यारी लग रही है। अब बस हमें वेट है कि हमारी बस आ जाए, बस आएगी, मेट्रो स्टेशन तक जाएंगे एंड तब तक एंजॉय कर रहे हैं हम बैठ के यहाँ व्यू।